आज हम नर्सरी क्लास के मैप की बुक का पेज नमबर 28 करेंगे ठीक है उसने काई कि आपने जो है ना के कलर करके आपने वो शो करवाने हैं जो के पार्ट्स आपस में एक वाल हैं ठीक है चुके कलर आप लोग खुद करेंगे और आगे क्या कहा है राइटी नमबर उप एक व पार्ट्स, पूर एकवल पार्ट्स आपने। यड़ इसको कि राइट भी कहतना है ठीक है यह कितने पार्ट्स हैं 65 इते तो यह कित सको लेगत है तो यह हमारे पास क्या है ओन गूं और color भी हमने इन दोनों में करने है ठीक है 1, 2, 3, 4 तो हम लिखेंगे 4 by 4 ठीक है 1, 2, 3, 3 by हम इसको नहीं लिखेंगे क्योंकि उन्होंने क्या कहा है यह जो equal parts है उनको show करवाना ठीक है तो यह हमारे पास 2 by 2 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 by 8 क्योंकि यह आप इसमें equal ठीक है अब देखे color आप लोगोंने किस किस में करना है इसमें क्योंकि यह हमारे पास क्या है equal यह भी equal है यह भी equal यह भी equal तो आप लोगोंने इसमें क्या करना है जो color है वो आप लोगोंने करने है खुद आप कलर को इसे भी अपनी पसंद के कर सकते हैं ठीक है इसे के साथ हम next page भी करेंगे उस पर क्या है draw straight line to divide these shapes into equal parts ठीक है आपने इसको divide करना जी तो यह हम इसको जब straight parts में हिस्कों में divide करेंगे तो उसके लिए हमें scale की ज़रूरत पड़ेगी ठीक है तो हमने इसको यहां पर देखे क्या करना है इसको half of क्रुदध करना है तो आए हम करते है यहां पर फ्लेरियों करेंगी तो यहां पर दो इकवल parts में divide होगे। यहां भी हम center में रखके जो equal parts में इसको divide कर देंगे जी यहां पे देखें जरूरे नहीं आपने 2 को ही करना जितना आपका दिल चाहें आप इसके parts बना सकें लेकिन वो parts equal होने चाहिए ठीक है वो parts आपकी तारे आपस में equal होने चाहिए जैसे कि circle था तो मैंने इसको 4 इसो में divide कर दिया ठीक है यहां पे देखें इसको मैंने 2 इसो में कर दिया ठीक है तो यह मैंने जो है वो कार लिया straight lines लगा के इसको divide कर लिया तो हमारे यहां पे अबले अक्टर complete होता है एंशाला मिलते हम next video में आला आफ़किस